हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको बताऊंगा यदि आपका जो Pregnant Animals है, गाय भैंस यदि गाभिन है तो उसको Livertone kab de kab nai de। क्योंकि बहुत इस प्रकार के जो पशुपालक हैं वो बार बार इस प्रकार के क्वेश्चन करते हैं कि हमारे जो गाय भैंस है गाभिन है उसे हम Livertone देना चाहिए या नहीं देना चाहिए। या मेरे पास बहुत इस प्रकार के कमेंट्स भी आते हैं कि सर जो ये Livertone प्रेग्नेंट पशु को देना चाहिए नहीं चाहिए। इन सभी की समस्याओं का समाधान आपको इस वीडियो में हो जाएगा। जो ये अपना नया चैनल है Vijendra Vet Care, इस चैनल को अभी भी यदि आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें और साथ में आप बेल आइकन को दबाएं और उसमें आल वाला ऑप्शन दबाएं ताकि भविष्य में आने वाली हर तरह की वीडियो इस चैनल पर भी आपको समय समय पर मिलती रहे। देखो, Livertone आप अपने उन पशु को दे सकते हैं यदि आपके पशु खाना पीना कम कर रहा है, जुगाली कम कर रहा है या कमज़ोर है। यदि किसी भी तरह की यदि आपके पशु में कमजोरी है तो भी आप उसे Livertone दे सकते हैं। यदि प्रेग्नेंट है तो भी आप उस पशु को दे सकते हैं, बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिलता है। रही बात यदि आपको Livertone के बारे में यदि डिटेल से जानना है तो आपको मैं एक डिटेल से भी वीडियो लेकर के आ, आ सकता हूँ इस चैनल पर, बहुत ही डिटेल से। यदि आपको किन्हीं किन्हीं लोगों, यदि आपका पशु कई दिन से बीमार है, आपको लग रहा है कि प्रेग्नेंट पशु बीमार है, तो उस स्थिति के दौरान भी आप जो ये Livertone है उसका प्रयोग कर सकते हैं। यदि आपको लग रहा है कि आपका पशु खाना कम कर रहा है, जुगाली कम कर रहा है, तो उस स्थिति के दौरान भी आप अपने पशु को Livertone दे सकते हैं। लेकिन यदि आप अपने पशु को जो Pregnant Animal है उनकी यदि आप पेट के कीड़े मारने की दवा यदि आप उन्हें देते हैं तो उसके बाद में आप उन्हें Livertone कम से कम एक लीटर Livertone तो उसे देना ही चाहिए। किसी भी कंपनी का हो, अच्छा Livertone हो जिसके अंदर पर्याप्त मात्रा में आयरन, कैल्शियम, विटामिन्स हो और अच्छा Livertone हो, वह Livertone आप अपने पशु को दे सकते हैं। जो Pregnant Animals हैं उन्हें आप 50 एम एल से लेकर के 100 एम एल पर डे के हिसाब से दे सकते हैं। और रही बात Livertone, ज़्यादा से ज़्यादा आप बहुत लंबे समय तक अपने पशुओं को Livertone न दें, बीच बीच में दे सकते हैं। जैसे आप 1 से 2 लीटर यदि आपने Livertone दे दिया, अच्छी बात है। यदि आपके पशु में यदि दिक्कत होती है तभी आप Livertone दें। जिस प्रकार से यदि आपका पशु खाना कम कर रहा है, कमज़ोर हो रहा है, शरीर का आकार सही नहीं ले रहा है, वजन नहीं बढ़ रहा है, आपको लग रहा है कि आपका पशु सुस्त रहता है, तो उस स्थिति के दौरान आप उस पशु को किसी भी कंडीशन को न देखते हुए आप उसको Livertone दे सकते हैं, कोई दिक्कत आपके पशु में नहीं होगी। और जब भी यदि आपके पशु में किसी भी तरह को लग रहा है कि आपका पशु सुस्त स्ट्रेस में आ गया है या आपका पशु जो प्रेग्नेंट है लेकिन फिर भी जो दूधारू पशु है उसका दूध डाउन हो गया है, तो उस स्थिति के दौरान भी आप उसको जो Livertone है वो दे सकते हैं, उसमें भी अच्छा रिजल्ट आपके पशु में देखने को मिलता है। यदि आपके पशु में इस प्रकार की यदि कोई भी दिक्कत ना हो, किसी भी तरह की कोई आपके पशु में लीवर से संबंधित कोई प्रॉब्लम ना हो, तो भी यदि आपको लग रहा है कि आपके पशु को देना है, वैसे यदि आपका पशु स्वस्थ है, किसी भी तरह की कोई दिक्कत नहीं है, लग रहा है कि आपको कोई दिक्कत नहीं है, तो उस स्थिति के दौरान आप उसे Livertone न दें। लेकिन यदि आप जब भी यदि उसकी डिवर्मिंग कराते हैं तो आप उसे आधा से एक लीटर कम से कम, यदि स्वस्थ है कोई भी दिक्कत नहीं है, तो आप उसे आधा से एक लीटर Livertone जरूर दे दें, ताकि उसके किसी भी तरह की इंटरनल आपके पशु में कोई प्रभाव न पड़े और आपका पशु स्वस्थ भी रहे।
अब आप अच्छी तरह से समझ गए होंगे कि आप अपने पशु को Livertone कब देना चाहिए, कब नहीं देना चाहिए। यदि आपका पशु किसी कारणवश वीकनेस में है या स्ट्रेस में है या आपके पशु में जो सिंपल इंडाइजेशन में है, एनोरेक्सिया में है, मेटाबॉलिज्म जो बीमारियां होती हैं उसके अंतर्गत है, तो ही आप इस Livertone का प्रयोग अपने पशुओं में करवा सकते हैं। हेल्थी है, कोई दिक्कत नहीं है तो आप इसको न दें, लेकिन डिवर्मिंग कराने के बाद एक बार और रिपीट कराओ, ज़रूर आप अपने पशुओं को दें। यदि आपको ये मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो इनसे जाके आप कमेंट में लिखिए मेरी वीडियो को आप अपने दोस्तों के साथ, पशुपालकों के साथ और मेरे जितने वेटरनरी असिस्टेंट हैं उनके साथ आप इस वीडियो को जितना हो सकता है आप शेयर करें। मेरी वीडियो को आप लाइक करें, आपके एक लाइक से मेरे को मोटिवेशन मिलता है और मैं आपके लिए अच्छी से अच्छी नॉलेजेबल वीडियो आपके लिए इस चैनल पर भी समय समय पर ऐसे लाता रहूँगा। इसी तरह से आप मेरी वीडियो देखते रहें, इसी तरह से आप मेरे को प्यार देते रहें। Thanks, धन्यवाद।